और आज हम फिर से लेकर आएं आपके लिए एक ट्रेवल व्लॉग मनसा देवी रॉपवे और यह हम रॉपवे से मनसा देवी गए थे जो कि रॉपवे का रास्ता कुछ तू पॉइंट किलोमीटर का पढ़ता है और 8000 से जादा लोग डेली रॉपवे से मनसा देवी ट्रेवल करते हैं यह इसका परवेश द्वार है जो कि आपको रॉपवे पर सीधा ले जाएगा जहां पर मनसा देवी परवेश द्वार लिखा हुआ है होटल महालक्षमी के बहुत गए है जाकि रॉपवे की टिकेट कटाते हुए आप अंदर जाएंगे और यहां पर काफी वेटिंग है 102 नंबर चल रहा था और हमारा 108 सा जिसके अंदर बहुत भीड का सामना हमें करना पड़ा यह हम जाए थे यह अल्मोस्त में अगस्त के टाइम पीरियर में अंदर आप इसे ओनलाइन भी बुक कर सकते हैं मंसा देवी रोपवे पे जिस पे आपको उडनखटोला.com पे जाना है और आपको एक दिन पहले जो है अपना स्लोट बुक कराना है सोल्ड आउट रेड कलर का होता है अवेलेबल ग्रीन कलर का है और आप सिलेक्ट कर सकते हैं एक दिन पहले और यह मंसा देवी हरीद्वार के लिए अभी बुक करेंगे तो अभी हम चेक करते हैं कि अवेलेबल है नहीं तो ग्रीन दिखा रहा है तो इसका यह मतलब है कि और रॉपवे की बुकिंग जो होती है ओनलाइन तो आप इसी भी टाइम कर सकते हैं वैसे ओफलाइन भी होती है जो कि सुबह पांच बचे से लेके शाम को छे बचे तक होती है और फर्दर हम दिखा रहे हैं माता मंसा देवी और चंडी देवी माता के लिए रॉपवे टिके जो दो से चार साल के उनके लिए आपको अलग से कराना पड़ेगा और यह वैलिड होता है टू डेज के लिए ट्रांसपोर्ट भी मिलता है आपको 95 रुपीज का जो कि मंसा देवी से आपको चंडी देवी ले जाएगा बस का ट्रांसपोर्ट होता है यह उसके लिए आप कर सकते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे माता मंसा देवी और माता चंडी देवी रॉपवे की टिकेट हम बुक करेंगे साड़े तीन सो रुपे की पर परसन होती आप उसमें नंबर और परसन पूट कर सकते हैं जैसे कि वन से टू हो गया फोर के लिए बुक कर सकते हैं और यह दोनू जगा चलेगी मंसा देवी माता पे भी और चंडी माता पे भी और आपको अगर कोई चाइल्ड आपके साथ ह है तो आपको 195 रुपीज की उनके लिए भी बुक कराना जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह गूगल का स्क्रीन शॉट मैंने शेयर करा हुआ है इंडिविज्वल परसन की 145 रुपीज की होती है टेक्स इंक्लूड इवन 163 रुपीज की बढ़ जाती है पर परसन और वैसे यहां से जूला जो है और आ गया है इतनी वेटिंग के बाद व्यू इस वेरी इंजॉएबल एक के बाद एक उड़न घटोल आएगा और इसमें लोग बिठाए जाए जाएंगे चार या पांच और फिर उपर बहेद दिया जाएगा मंसा माता देवी मंदिर में इसे रोपे से उपर जाते हुए मुझे थोड़ा सड़ लग रहा था बाद व्यू इस वेरी मेजमनाइजिंग एंड इंजॉएबल और यह आपको नीचे से दिखाए देगा जो की पत रास्ता जिसे कहते हैं पैदल चलने वाला रास्ता सोरी मैंने मिस्प्रोनॉंस कह दिय है और यह इस पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे बुज़ूर्ग लोग भी पैदल चढ़ाई करके माता मंसा देवी पे जाते हैं यह सब आपकी कंडिशन के हिसाब से क्या प्रोपे पर जाना चाहते हैं या पैदल जाना चाहते हैं और अभी यह बस हम पहुच गए हैं म मंदिर पर उपर तो परशाद चढ़ाते हैं अंदर मंदिर में वीडियो बनाना बिल्कुल अलाव नहीं था यह कुछ छोटे मंदिर दर्शन है जो कि बहार की तरफ के हैं और मैंने उनका वीडियो बनाया हुआ है यह हम दर्शन करके बहार आ गए और इसके बाद यहां ही बहार से हनुमान मंदिर और माता अंजिनी देवी का पत्रास्ता भी जाता है पर हम वह नहीं जा पाए थे हमारे पास टाइम बहुत कम था और यह हम वापिस जा रहे हैं और आप एक सकते हैं मेरे पीछे हरी द्वा में माता गंगा का जो जिसे कहते हैं बैंक ओफ गंगा बहुती ब्रॉड दिखाए देती हैं गंगा माता यहां से बहुती अच्छा व्यू दिखाए दे रहा है हरी द्वार का और माता गंगा का और आइ थिंक उडन खटोला भी उड़ते वे बहुत सुंदर लग रहे हैं this is me I'm also very beautiful अच्छा ही लग रहा है सब कुछ बहुत सुंदर है and माता के दर्शन बहुत अच्छे से हो गए thanks for watching and please subscribe to our channel